जनपद भदोही में 9 दिसंबर 2022 को जिला खाद्य वितरण अधिकारी जनपद भदोही द्वारा अपने कार्यालय और एसडीएम ज्ञानपुर और एसडीएम भदोही व एसडीएम औराई जनपद भदोही का यूजर आईडी पासवर्ड को अज्ञात व्यक्तियों द्वारा प्राप्त कर परिवर्तित कर 1106 किसानों का फर्जी तरीके से सत्यापन किया गया। डिजिटल सिग्नेचर और पासवर्ड परिवर्तित कर फर्जी तरीके से कृषक पंजीयन सत्यापन करने वाले गैंग का पर्दाफाश किया गया है।
में साइबर टीम जनपद भदोही ने एक उल्लेखनीय काम किया है। इसमें सरकारी धान की जो खरीद होती है, उस खरीद में फर्जीवाड़ा करके और फर्जी तरीके से नकली किसान बनके लगभग 1100 से अधिक किसानों की फर्जी आईडी का इस्तेमाल करके, फर्जी रजिस्ट्रेशन करा के और उसमें फर्जीवाड़ा करके धान को बेचने का प्रयास एक जो अभियुक्त है उसकी गैंग ने किया था। इसकी सूचना जब एसडीएम औराई को जब इसमें कुछ शंका हुई तो उन्होंने डीएम साहब को रिपोर्ट किया और डीएम साहब ने फिर डीएफएमओ को जब बताया तो डीएफएमओ की तहरीर पे इसमें थाना ज्ञानपुर में मुकदमा लगभग दो महीने पहले पंजीकृत किया गया था। इस मुकदमे में हमारी जो साइबर टीम है उसने लगातार मेहनत करते हुए इसमें साक्ष्य संकलित किए और इस पूरे फर्जीवाड़े में जो चार अभियुक्त हैं उनको आज गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। इसमें अनिल, दिनेश, शिवम और शुभम हैं। ये अनिल और जो इसके रिश्तेदार हैं, ये राइस मिल इनकी है और उसी का ये चावल बेचने की फिराक में, सरकारी खरीद में फेंक बेचने की फिराक में थे। और एक इनका कंप्यूटर ऑपरेटर है जो इस सारे फर्जीवाड़े को करता था। और इसके अलावा डीएफएमओ के ऑफिस में एक संविदा कर्मी कंप्यूटर ऑपरेटर था जिसने ये लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो डीएफएमओ का था उसको गोपनीय तरीके से, गलत तरीके से राइस मिल के मालिक को पहुंचाया और उन्होंने फिर इस आईडी पासवर्ड का इस्तेमाल करके विभिन्न जो अधिकारी हैं एसडीएम एडीएम्स उनकी आईडी का भी जनरेट करके इन्होंने फर्जीवाड़े का प्रयास किया। अधिकारियों की सतर्कता और साइबर टीम जो है उसके प्रयास से ये अपने प्रयास में सफल नहीं हो पाए। सरकारी धान की जो खरीद है उसको दुष्प्रभावित नहीं कर पाए और ये पकड़े गए। आज इनको गिरफ्तार कर लिया गया।
सर इसमें और कितने लोग शामिल हो सकते हैं अभी?
इसमें और जो फर्जी सिम इश्यू कराई गई हैं, हज़ार से ज़्यादा फर्जी सिम इश्यू कराने की जानकारी मिली है और तो उस उसमें भी कई लोग संलिप्त होंगे और इसके अलावा और जो अन्य संलिप्त लोग हैं उनके बारे में जानकारी की जा रही है।